वेलकम बैक टो माई चैनल केरेटर मिनाकशी, मैं मिनाकशी और फ्रेंड्स आज मैं आपको ये पगड़ी बनाना सिखाने वाली हूँ बहुत इजी वे में मैंने इसको बना कर तयार किया है और बहुत इजी वे में मैं आपको इसे बनाना सिखाऊंगी तो friends अगर आपको ये पगड़ी बनाना सीखना है तो बने रहें मेरे साथ वीडियो के स्टार्टिंग से एंड तक और friends वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कहना जाती हूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करके ओल के बटन पर क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलें ताकि मेरे आने वाली वीडियो के नोडिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो friends तेरी ने करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब हमें क्या करना है यह साटन के रिबन हमें इसके ओपर लगाने है साटन के रिबन में से मैंने यह पट्टियां कट कर ली है जितना साइज मेरी पट्टी का है उतनी लंबी मैंने यह ग्रीन कलर की पट्टी कट कर ली है और जितनी चोड़ाई हमारी पट्टी की है उतनी मैंने यलो कलर की पट्टी कट की है यानि कि हमारी लंबाई साड़िछें इंच थी इस कपड़े की तो मैंने ग्रीन कलर की साड़िछें इंच लंबी पट्टी कट की है और चोड़ाई हमारी रेड़ी इंच थी तो मैंने डे यहां पर इस तरीके से लगाएंगे, बिल्कुल पास पास रखते हुए, इन्हें सिलाइसे हम अटेच कर देंगे, यहां पर, इधर लगा ले अब हम इधर भी एक्सलाइ लगा लेंगे, यहें मैंने यलो पटियां इसके ओपर अटेच कर ली, अब हमें क्या करना है, इधर की साइड में हमें ग्रीन कलर की पटियां अटेच करनी है, बराबर बराबर रखते हुए, इस तरीके से, और यहां पर लगा लेनी है, यह देखिए मैंने ये ग्रीन पट्टियां इसमें अटाच कर दी, अब हमें क्या करना है, इनमें से एक पट्टी को लेंगे हम, और यालो पट्टी की पहली पट्टी को छोड़ते वे दूसरी पट्टी को इस तरीके से उपर उठाएंगे, और इसके नीचे स इसको निकालेंगे, फिर एक पट्टी छोड़ेंगे, दूसरी पट्टी के नीचे इसको निकालेंगे, इसी तरीके से करते होए, हम ये रोब पूरी कंप्लीट कर लेंगे, ये देखिए, ये एक पट्टी मैंने कर ली, आप दूसरी पट्टी को करना है, कैसे करना है, पहली लाइन में हमने क्या किया था पहली पट्टी को छोड़ा था अब की बार हम पहली पट्टी में डालेंगे और दूसरी पट्टी छोड़ते वे तीसरी पट्टी के नीचे से स्कोनी का लेंगे इसी तरह के से नेक्स्ट में करेंगे हो झे कुछ दो परिमने कर लिए अब यू तरह से कर लेंगे इस तरह से हमने पे smokes ती के टिक इन परनी परिटी चोड़ी थी और दूसरियी पर्टी के नेचे से निशे श्को डखार था उसी तरिके से अब करना है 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 यह देखिये इस तरीके का डिजाइन बन कर तेयार हो अब हमें क्या करना है यहां पर लाए लाकर इसको टैच कर देना इसमें कि अब क्या करना है जो हमने यह वाली पट्टी ली थी इस के उपर तीन साइड से टैच करनी है इसके तीन साइड मैंने इसको टैच कर लिया अब हम इसको सीधा करेंगे देखे मैंने इसको सीधा कर लिया अब हमें क्या करना है इसको इस तरीके से अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक सिलाई के किनारे किनारे लगा देना है यह देखे फ्रेंट सिलाई लगाकर मैंने इसको त्यार कर दिया अब हमें क्या करना है इसको इस तरीके से क्रॉस फोल्ड करना है देखे इस तरीके से हुआ और यहां पर सिलाय लगा Israme चैज कर देना है इसको इस इसरियार कर लिया इसको अब हम यहां पर वलावर की सैड में यह फावर लगा लेँगे यह लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं इसका final look कैसा आता है, यह देखें friends मैंने यह flower लगा दिया है और इसके बीच में एक मोती भी लगाया है, अब हमें क्या करना है, एक फ्रील तियार किया है मैंने, देखें मैं इसे औरल में बताती हूं किस तरीके से तियार किया ह एपने है, फले हम इसके इंदर लगाएंगे, यहाँ से यहाँ तक लगानी है, इस तरीके से लगा ने बेखाते हैं, और यह बहुकि निहां बोगाएट लाइए, तो फ्रेंड्स अगर आपको ये पगड़ी और मेरे सिखाने का तरीका पसंद आए तो आप मुझे कमेंट करके बताएं वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड फैमली के साथ शेयर करना बिल्कुल न भूलें और आगे भी ऐसी ही वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करके और के बटन पर खिलिक करना बिल्कुल न भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियो के नोटिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही मैं मिलती हूं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए कीप किरेटिंग एंड कीप स्माइलिंग